Hello and welcome friends, मैं हूं Vikesh और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel hacking master all in one. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप एक यूट्यूबर हैं, जी हाँ दोस्तों, अगर आप एक यूट्यूबर हैं तो आपको भी playlist क्रिएट करना ज़रूरी है। जी हाँ दोस्तों, playlist क्रिएट करने से क्या होगा, इससे क्या फ़ायदा होगा, क्यों करना चाहिए और इसे करने पर हमें क्या फ़ायदा होगा, सारा चीज़ें बताने वाला हूँ। तो जानने के लिए देखते रहिए वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो ये जान लेते हैं कि आखिर playlist हमें क्रिएट करना क्यों चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पर एग्जांपल के तौर पर मैं यहाँ पर समझाना चाहूँगा, अच्छे से समझने की कोशिश कीजिए। मान लेते हैं कि अगर आपका एक चैनल एजुकेशनल रिलेटेड है, यानी कि आप पढ़ाते हैं और उस पर आपका जो सब्जेक्ट है वो साइंस है, मैथमेटिक्स है और इंग्लिश है, तीनों सब्जेक्ट है, ठीक है। अगर कोई नया भी और आपके चैनल पर आता है, उसे पसंद है मैथमेटिक्स, लेकिन आप छोड़ रहे हो वीडियो आज साइंस पर, ठीक है, तो वो साइंस नहीं देखेगा। लेकिन अगर आपने जो playlist है उस पर अगर आपने मैथमेटिक्स का एक अलग से बना रखा है playlist और सारा का सारा चीज़ें जो है वहाँ पर डाल रहे हैं मैथमेटिक्स रिलेटेड, ठीक है, जो भी टॉपिक्स है आप मैथमेटिक्स रिलेटेड अगर सब्जेक्ट डाल रहे हैं तो आपका जो है सारा व्यू जाएगा playlist के थ्रू आएगा, ठीक है, सारा व्यू जाएगा playlist के थ्रू, क्योंकि उसे मैथमेटिक्स पसंद है तो वो जाएगा playlist पर और सारा चीज़ें जो है वहाँ पर उसे मैथमेटिक्स रिलेटेड जो टॉपिक्स है, सब्जेक्ट है, उसे देखने को मिल जाएंगे, जो कि उसे फ़ायदा होगा और साथ में आपको भी फ़ायदा होगा, क्योंकि इससे व्यूज़ भी बहुत आएंगे। इसीलिए हमें जो है अलग-अलग करके, अलग-अलग कैटेगरी करके, अलग-अलग टॉपिक करके, अलग-अलग सब्जेक्ट करके हमें जो है playlist बनाना चाहिए, जिससे हमें पूरा का पूरा फ़ायदा होगा। तो अब चलिए चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर और देखते हैं कि हम जो है कैसे इसे क्रिएट कर पाएंगे। तो चलिए चलते हैं मोबाइल के स्क्रीन पर। तो दोस्तों आज मैं आपको एक आसान तरीका बताने वाला हूं जिससे आप आसानी से सिर्फ 10 या 15 सेकंड पर आप जो है playlist क्रिएट कर पाओगे। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको जो है यूट्यूब को ओपन कर लेना है। यूट्यूब को ओपन कर लेने के बाद यहाँ पर लाइब्रेरी पर क्लिक करना है और यहाँ पर न्यू playlist लिखा हुआ है उस पर क्लिक करके नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। अभी यहाँ पर playlist का नाम दे देना है, जैसा कि यहाँ पर लिख देता हूँ न्यू playlist, ठीक है। और ये जो प्राइवेट है इसे पब्लिक करके क्रिएट कर लेना है। 15 सेकंड भी नहीं लगा होगा, ठीक है। आप देख सकते हैं ये जो नीचे जो है एक playlist क्रिएट हो गया है। अब यहाँ पर कोई भी वीडियो को आप ऐड कर सकते हैं। अगर वीडियो ऐड करना नहीं आता है तो मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना, मैं इसके लिए भी एक वीडियो बता दूंगा जिससे आप यहाँ पर वीडियो को ऐड कर पाएंगे। तो I hope दोस्तों वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो लाइक करना ना भूलें और अगर आपको ऐसे ही यूट्यूब से रिलेटेड टिप्स एंड ट्रिक्स देखना है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो बाय बाय दोस्तों, मिलता हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो पर। तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।